नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का मेरा विषय है गुरु का धनु राशि में प्रवेश और उसका प्रभाव मीन लगन व मीन राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा। देवगुरु बृहस्पति जो 11 अक्टूबर 2018 से वृश्चिक राशि में चल रहे थे, वो 5 नवंबर 2019 को धनु राशि में प्रवेश करेंगे और वहां सितंबर 2020 तक रहेंगे। गुरु के धनु राशि में प्रवेश का प्रभाव मीन लगन व मीन राशि के जातकों को कैसा मिलेगा? शुभ होगा, अशुभ होगा? शुभ होगा तो किस संदर्भ में होगा, अशुभ होगा तो किस संदर्भ में होगा? इस बात की चर्चा आज हम इस वीडियो में करेंगे। आपके सम्मुख ये मीन लगन की कुंडली है। मीन लगन की कुंडली में अगर हम गुरु की भूमिका देखें तो गुरु होता है आपका दशमेश, क्योंकि गुरु की एक राशि आपके लगन पर है और एक राशि आपके दशम भाव पर है। यानी इसका अर्थ यह है कि मीन लगन के लिए गुरु एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रह है, क्योंकि गुरु उसका लग्नेश भी है और उसका दशमेश भी है। लगन से विचार करते हैं हम शरीर का कि हमारी हेल्थ कैसी होगी, हमारी लाइफ में सोच कैसी होगी, हमारे अंदर कितनी कैपेसिटी है, हमारे मन की स्थिति कैसी है, हम कितनी कैपेसिटी है, कितना लाइफ में तरक्की कर सकते हैं, हेल्थ हमारा कितना परमिट करती है कि हम आगे बढ़ सकें, हमारी पर्सनालिटी कैसी है कि हम किसी चार लोगों से मिलते हैं तो हमसे प्रभावित होते हैं कि नहीं होते, हमारा पूरा व्यक्तित्व कैसा है। क्योंकि अगर मीन लगन के जातकों की बात करें तो उनका व्यक्तित्व बड़ा थोड़ी सी संकोची प्रवृत्ति का होता है, पर मीन राशि एक जल तत्व राशि है, है तो इसका स्वामी गुरु, पर क्योंकि जल तत्व राशि है तो मीन लगन के जातक जनरली गुस्सा नहीं करते और बड़े ही शांत स्वभाव के होते हैं, थोड़ी संकुचित प्रवृत्ति के होते हैं। ये अगर प्रेम संबंधों में भी रहते हैं तो भी बड़ा अपना प्रेम संबंधों का इतनी तेजी से खुलासा नहीं करते, मन की बात मन में छुपाने की रहती है। एक इनमें एक आदत होती है कि ये जब मौका मिलता है अपनी बचत जरूर करते हैं। ये मीन लगन व मीन राशि की ख्वाहिशत होती है, पर इनका उद्देश्य कभी भी किसी के मन को दुखाना नहीं होता। तो ऐसे मीन लगन व मीन राशि के जातकों के लिए कितना शुभ समय आया है कि देवगुरु बृहस्पति उनके भाग्य भाव से उनके दशम भाव में प्रवेश करेंगे और उसके बाद गुरु जब उनके दशम भाव में आ जाएंगे धनु राशि में, तो गुरु की पहली दृष्टि होगी उनके धन भाव पर, दूसरी दृष्टि होगी उनके चतुर्थ भाव पर और तीसरी दृष्टि होगी उनके षष्ठ भाव पर। गुरु बेसिकली जो है दो बातों के लिए जाने जाते हैं, एक तो बुद्धि के लिए और एक धन के लिए। गुरु आदमी को इस बात की सहूलियत देते हैं, इस बात की क्षमता देते हैं कि ऐसी बुद्धि प्रदान करते हैं कि वो समझ सके कि उसके लिए क्या शुभ है, क्या अशुभ है, उसको लाइफ में क्या करना है, कैसी प्लानिंग करनी है, इस बात की पूरी जानकारी उसको गुरु देते हैं।
अगर कोई आदमी बहुत प्लानिंग करके चलता है, सही समय पे सही निर्णय लेता है और वो वर्तमान में भी जो काम करता है उसमें भी उसकी ये सोच होती है कि ये जो मैं वर्तमान में काम कर रहा हूँ उसका फ्यूचर में मुझे क्या लाभ मिलेगा। तो मान के चलिए कि उसकी कुंडली में गुरु की पोजीशन अच्छी है और गुरु की पोजीशन अच्छी है, उसकी बुद्धि अच्छी है, तो ये बात तय है कि उसकी कुंडली में धन की भी कमी नहीं रहेगी, क्योंकि गुरु बुद्धि का भी कारक है और धन का कारक है। क्योंकि जब आप लाइफ में सारा काम भी प्लानिंग करके चलेंगे और कोई भी काम एकदम अचानक नहीं आया कि एकदम जोश आया और काम कर लिया, नहीं, आपका सारा काम बड़ा शांत मन से होगा और बड़ा प्लानिंग करके आप चलेंगे। आपको पता होगा कि मैं कब कौन सा काम करूंगा, उसमें क्या प्रॉब्लम आएगी। तो ऐसी स्थिति में आपकी लाइफ में आपकी तरक्की होगी। आपकी बुद्धि आपको इस बात की मदद करेगी कि आपको कब पैसा कमाना है, कितना कमाना है और कमाए हुए पैसे का कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है। तो इस प्रकार गुरु धन का और बुद्धि का दोनों कारक है। तो देवगुरु बृहस्पति अब आप मीन लगन व मीन राशि के जातकों के चतुर्थ भाव में विराजेंगे। धन का कारक गुरु खुद आपके धन भाव को देखेगा, धन का कारक गुरु धन भाव को देखेगा, यानी धन भाव पे कारक गुरु की दृष्टि होगी। आपका लग्नेश की दृष्टि आपके चतुर्थ भाव पर होगी जो सुख व संतोष का भाव है, और आपके लग्नेश व दशमेश की दृष्टि आपके छठे भाव पर होगी जो ऋण, रोग व शत्रु का भाव है। सबसे पहले हम देखें कुंडली में राजयोग बना कि लग्नेश लगन का स्वामी दशम में आ गया, लग्नेश दशमस्थ हो गया। आप चाहे नौकरी करते हो या व्यापार करते हो, ये बहुत सफलता का समय है। आप नौकरी की तलाश में थे, मीन लगन व मीन राशि है, और अगर आपकी कुंडली की दशाएं भी अनुकूल हुई तो निश्चित तौर पे इस गोचर में आपको नौकरी मिल जाएगी। आप नौकरी बदलना चाहते थे तो नौकरी बदल भी सकते हैं। आप अपना व्यापार में कोई नया काम शुरू करना चाहते थे, कोई बहुत लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग थी, वो आप करिए। ये समय ऐसा है कि दशमेश स्वराशि का बैठा है और लग्नेश दशमस्त हो रहा है, तो आपको व्यापार में सफलता मिलेगी। आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उससे आपको लाभ होगा। व्यापार में ये लाभ का समय है क्योंकि गुरु की दृष्टि सीधे आपकी संपत्ति के भाव पर पड़ रही है, कुटुंब का भाव। ये समय ऐसा है कि आपके कुटुंब के सदस्य आपस में और नजदीक आएंगे, उनमें कोई गलतफहमी थी वो गलतफहमी दूर होगी। घर में कुटुंब में मांगलिक कार्य होंगे, किसी के विवाह वगैरह हो सकते हैं, घर में कोई धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। परिवार के संबंध सदस्यों में आपस में प्यार बढ़ेगा, स्नेह बढ़ेगा। गुरु की दृष्टि आपके सुख संतोष के भाव पर है। गुरु सुख संतोष के भाव पर दृष्टि दे रहे हैं, मन को बहुत शांति मिलेगी, आप बहुत रिलैक्स रहेंगे, आपको नींद अच्छी आएगी, आपकी सोच पॉजिटिव होगी। आपके मन में किसी प्रकार की कोई टेंशन और एंग्जाइटी चलती थी, कोई बातें परेशान करती थी, उन सब बातों से आपको राहत मिलेगी। आप मन में एक अच्छा फीलिंग लेंगे, पॉजिटिव फीलिंग फीलिंग आएगी। माता पिता का स्वास्थ्य अच्छा होगा। और देखिए गुरु की दृष्टि, जो कि गुरु धन के कारक है, उनकी दृष्टि आपके ऋण रोग शत्रु पर पड़ रही है छठे छठे भाव पर।
आपकी धन की प्रॉब्लम दूर होगी तो आपकी ये स्थिति ऐसी है कि आप जो है ऋणों का चुकारा भी कर सकते हैं। गुरु आपके छठे भाव को दृष्टि दे रहे हैं, आपके शत्रु आपसे पराजित होंगे। इस प्रकार गुरु का लग्नेश व दशमेश होकर दशम भाव में बैठना और धन भाव को और आपके चतुर्थ भाव को और आपके छठे भाव को देखना इस बात की गारंटी है कि मीन लगन व मीन राशि वालों का 5 नवंबर 2019 से सितंबर 2020 का समय ऐसा है कि अगर वो मेहनत करके काम करें, प्लानिंग से काम करें तो निश्चित तौर पर उन्हें सफलता मिलेगी। अगर मीन लगन व मीन राशि के जातक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए प्रतियोगी परीक्षा में सफलता का समय है। आप अगर सरकारी नौकरी में हैं और आपकी मीन लगन या मीन राशि बनती है, क्योंकि गुरु यहाँ पर आ जाएँगे आपके दशम भाव में और इस दशम भाव में ऑलरेडी शनि महाराज भी विद्यमान है केतु के साथ और चतुर्थ भाव में राहु हैं, तो राहु केतु अक्ष में आ गया आपका चतुर्थ व दशम भाव, तो आपके ट्रांसफर की संभावना बन सकती है 5 नवंबर 2019 से 23 जनवरी 2020 के मध्य में। और वो ट्रांसफर जो है निश्चित रूप से आपके लिए पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि दशमेश अपनी स्वराशि का है और आपके चतुर्थ भाव को देख रहा है, तो हो सकता है आप कहीं दूर थे तो आपकी अपनी घर वापसी हो सकती है। जो राजनीति में जुड़े जुड़े लोग हैं उनके लिए बड़ा पॉजिटिव समय है। दशमेश अपनी स्वराशि का बैठा है और वाणी भाव पर दृष्टि है, आपकी वाणी बड़ी प्रभावशाली होगी, आपकी बातें लोगों को आकर्षित करेंगी, लोग आपको फॉलो करना शुरू करेंगे, आपकी आपकी अपने दल में एक अच्छी साख बनेगी। आप अगर प्रवक्ता के रूप में हैं तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। साथ ही जो दर्श जो जातक मीन लगन व मीन राशि के हैं और किसी विदेश यात्रा पे जाना चाहते हैं, क्योंकि जब चतुर्थ भाव और दशम भाव पाप पीड़ित होता है तो जातक विदेश यात्रा पे जाता है, तो चतुर्थ व दशम भाव में शनि केतु और राहु का अक्षर, उसमें देवगुरु बृहस्पति भी शामिल हो गए, तो आपकी विदेश यात्रा हो सकती है 5 नवंबर 2019 से 23 जनवरी 2020 के मध्य में। तो मैंने अपने इस वीडियो में बताने की कोशिश करी कि देवगुरु बृहस्पति का जो धनु राशि में भ्रमण हो रहा है 5 नवंबर 2019 से सितंबर 2020 तक, वो मीन लगन व मीन राशि के जातकों के लिए बहुत अधिक सफलता दिलाएगा। उनके लिए नौकरी करते हो या व्यापार करते हो, सफलता का भी समय आ गया। कम से कम गोचर में उनका राजयोग बन के आ रहा है। गोचर में इतना पॉजिटिव समय आ रहा है कि आप हर तरह की सफलता मिल सकती है, चाहे प्रतियोगी परीक्षा हो, आपका कोई कोर्ट केस चल रहा हो तो शत्रु आपसे पराजित होगा, आप अपने ऋण का चुकारा कर सकते हैं। तो मीन लगन व मीन राशि वालों के लिए बहुत पॉजिटिव समय है। पहले तो 5 नवंबर को देवगुरु बृहस्पति दशम भाव में आ जाएँगे, उसके बाद दशम भाव से निकलकर एकादश भाव में 23 जनवरी 2020 को शनि महाराज विद्यमान हो जाएँगे। यानी दशम भाव में तो देवगुरु बृहस्पति अपनी स्वराशि में विद्यमान होंगे और एकादश भाव में शनि महाराज विद्यमान होंगे। इसको तो कहते हैं बल्ले बल्ले का समय कि मीन लगन व मीन राशि वाले जातकों की तो निकल पड़ी, अब उन्हें लग के काम करना चाहिए। दो हज़ार जो कम से कम ये जो 2020 का जो समय है उनके लिए इतना शानदार जाएगा। गुरु शनि दोनों बिल्कुल पॉजिटिव होंगे और उसके बाद आगे चलकर 21 तक का भी समय शानदार होगा, जब गुरु भी जाके शनि के संग युति बना लेंगे। यानी 21 तक का समय तो ऐसा है मीन लगन व मीन राशि के जातकों के लिए कि उनके काम निरंतर होते जाएंगे, इसलिए उन्हें लग के मेहनत करनी चाहिए और अभी से प्लानिंग करके अपने काम में जुट जाना चाहिए। तो ये दर्शकों मेरा वीडियो था। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इस पर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। साथ ही अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं, मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके साथ ही दर्शकों अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।